हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका ब्यूटीफुल terrace garden में। ये आप जेड प्लांट देख रहे हैं, इसके बहुत ही फ़ायदे होते हैं और इसे अपने घर में लगाना बहुत शुभ होता है और इसके बारे में आपको ज़्यादा मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मैं इसमें बहुत ही जेड प्लांट के बारे में बताने वाली हूँ। इसका पूरा नाम क्रासुला ओवाटा है। इसे jade tree, friendship tree, lucky tree और money tree के नाम से भी जाना जाता है। वास्तु में क्रासुला के पौधे को धन प्राप्ति का पौधा भी कहा जाता है। तो चलिए इस पौधे के बारे में जानते हैं कि यह किस तरह का पौधा है, इसमें किस प्रकार की खूबियां पाई जाती हैं तथा इसकी देखरेख कैसे की जाती है। यह जेड का पौधा सालों भर हरा भरा रहता है। इसकी ऊंचाई पाँच से आठ फीट तक हो सकती है। इसको कई लोग बोनसाई का रूप भी देते हैं। जिस प्रकार भारत के लोग धन को पाने के लिए अपने घरों में money plant लगाते हैं, ठीक उसी प्रकार से जेड प्लांट को भी लोग अपने घरों में धन की प्राप्ति के लिए लगाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इसे घर में लगाने से शुभ होता है। आइए इसकी देखरेख के बारे में बात करते हैं। इसकी देखरेख कैसे करेंगे? आमतौर पर इस तरह के पौधे की देखरेख में कोई कठिनाई नहीं होती है। यह जेड का पौधा कम पानी में भी जीवित रह सकता है। यदि आप तीन चार दिन तक पानी नहीं देते हैं तो भी यह जीवित रह सकता है और इसके बढ़ने में भी किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। इस पौधे को ऐसे स्थान पर रखें जहां सूर्य की किरणें सुबह पड़ती हैं। इसके अलावा इस पौधे को लगाने के लिए ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इस छोटे से गमले में भी लगा सकते हैं। इसमें ठंड में पानी तभी दें जब इसकी मिट्टी सूखने लगे। तो फ्रेंड्स, ये थी जेड प्लांट के बारे में कुछ जानकारी। अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।